आज जो हमारे सामने सिचुएशन है उसमें क्या है, ये ग्लास का स्फीयर है जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स दिया है म्यू और रेडियस ऑफ कर्वेचर जो है वो दी है उसकी आर, यानी इस स्फीयर का रेडियस दिया हुआ है आपको आर। और दो पॉइंट यहाँ पे मेंशन है, एक पॉइंट फ्रंट में है ए और उसी डायमीटर के अलोंग दूसरा पॉइंट है यहाँ पे बी। दो पॉइंट मेंशन है, एक पॉइंट ए है, एक पॉइंट बी है, ठीक। और यहाँ पे ये ऑब्जर्वर है, यहाँ से ऑब्जर्वर देख रहा है। तो कंडीशन ये गिवन है, the observer sees the distance A B to be infinitely large. जो ये जो ऑब्जर्वर जब यहाँ से देख रहा है तो उसको ये जो डिस्टेंस ए से लेकर बी तक की जो डिस्टेंस है वो इन्फाइनाइटली लार्ज समझ में आ रही है। The observer observes the distance A B to be infinitely large, और आपको इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो है वो फाइंड करना है कि इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना होगा, ठीक। अब ए को तो वो डायरेक्टली देख लेगा, ए तो फ्रंट में ही है, ठीक है, ए में कोई रिफ्रैक्शन वगैरह नहीं लगेगा, तो लाइट रे सीधे ए में जाएगी, ए से जाएगी और सीधे उसकी आइज में चली जाएगी और वो ए को ऑब्जर्व कर लेगा, ठीक है। बी जो बी है उसकी इमेज इन्फिनिटी पे बननी चाहिए, तब वो ए से बी तक की जो डिस्टेंस है वो इन्फिनाइटली लार्ज समझ पाएगा। तो बी की डिस्टेंस इन्फिनिटी पे कब बन, बी की जो इमेज है वो इन्फिनिटी पे कब बनेगी, वो तब बनेगी जब बी से आने वाली जो लाइट रेज होंगी, जो बी से आने वाली ये जो लाइट रेज होंगी वो यहाँ से रिफ्रैक्ट होके सरफेस के या प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हो जाएंगी। अगर ऐसी सिचुएशन होगी तो उसको जो बी की, इस पर्सन को जो बी की इमेज समझ में आएगी वो इन्फिनिटी पे समझ में आएगी। तब हम वो कंडीशन जस्टिफाई कर पाएंगे कि इस पर्सन, इस ऑब्जर्वर को ए और बी की के बीच में जो डिस्टेंस दिखाई दे रही है वो इन्फाइनाइट हो जाएगी। तो ये क्वेश्चन है और यही इसकी, ये इसकी कंडीशन बनेगी, ठीक। तो सॉल्व कर लेते हैं, अभी आपको आंसर मिल जाएगा, ठीक है। लाइट रे जो है वो म्यू से एयर में आ रही है, यहाँ का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वन, तो हम फॉर्मूला लगाने जा रहे हैं रिफ्रैक्शन का, mu two over V minus mu one over U is equal to mu two minus mu one over R. और ये लॉजिक सबको समझ में आ गया होगा कि ए की, ए तो वो डायरेक्टली देख लेगा, ए तो फ्रंट में ही है, ए के लिए कोई रिफ्रैक्शन नहीं लगेगा। लेकिन बी जो, बी जो पॉइंट है और अगर उसको ए से बी तक की डिस्टेंस इन्फानाइट नजर आएगी तो वो तभी आएगी जब बी से आने वाली लाइट रेज जो है वो पैरेलल हो जाएंगी, तो उसको ऐसा लगेगा कि बी की जो इमेज बन रही है वो कहाँ बन रही है, इन्फिनिटी पे बन रही है, ठीक। ऐसे इधर एक ही लाइट रे नहीं आएगी, कई सारी लाइट रे आएंगी, ऐसे एक लाइट रे ये भी आएगी इधर से, और उसका भी रिफ्रैक्शन होने के बाद वो प्रिंसिपल एक्सिस के क्या हो जाए, अगर पैरेलल हो जाए, तो यहाँ से देखने पे आपको ऐसा लगेगा कि जो बी की इमेज बन रही है, जो बी की इमेज बन रही है वो कहाँ बन रही है, वो इन्फिनिटी पे बन रही है। तो ए और बी के बीच की डिस्टेंस क्या हो जाएगी आपकी, इन्फानाइट हो जाएगी। तो लगाते हैं फिर इक्वेशन इसमें, म्यू टू, म्यू टू वो है जहाँ म्यू टू जहाँ पे रिफ्रैक्टेड लाइट रे आ रही है, मतलब म्यू टू है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वन, और म्यू वन वो है जहाँ पे ऑब्जेक्ट रखा है, यानी म्यू वन रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है म्यू, ठीक, सारी वैल्यू डालेंगे तो म्यू टू हो गया आपका वन, इमेज डिस्टेंस कितनी है तो वो इन्फानाइट होगी, ठीक है, माइनस म्यू वन कितना है म्यू, और जो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है वो माइनस टू आर के बराबर हो जाएगी, क्योंकि ये वाली सरफेस से हम देख रहे हैं और यहाँ से जो ऑब्जेक्ट है वो डायमीटर के बराबर डिस्टेंस पे, तो ये डिस्टेंस कितनी होगी आपकी टू आर डिस्टेंस होगी। Is equal to mu two मतलब वन माइनस म्यू वन मतलब म्यू अपॉन इसका जो रेडियस ऑफ कर्वेचर जाएगा वो माइनस आर जाएगा। माइनस आर इसलिए जा रहा है क्योंकि कर्व इस तरह से, तो इसका सेंटर यहाँ लाई कर रहा है, तो रेडियस ऑफ कर्वेचर इस साइड आ जाएगा तो वो माइनस आर होगा। तो यहाँ से हमें रिफ्रैक्टिव इंडेक्स फाइंड करना है, तो ये माइनस माइनस क्या हो जाएंगे, ये प्लस हो जाएंगे, तो ये म्यू अपॉन टू आर आ जाएगा और इज इक्वल टू यहाँ पे ये माइनस को अगर मैं कंज्यूम करूँ तो mu minus one upon R हो जाएगा। तो अच्छी बात यह है कि आर से आर क्या हो जा रहा है, कैंसिल आउट हो जा रहा है, तो हमें डायरेक्ट म्यू का आंसर मिल जाएगा। टू से इधर मल्टीप्लाई कर लें तो ये आपका आने वाला है mu is equal to two mu minus two, तो यहाँ से म्यू की वैल्यू जो है वो टू के बराबर आ जाएगी। तो उस ग्लास स्फीयर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स टू के बराबर होगा।